दोस्तों बीपीएससी के चेयरमैन अतुल प्रसाद जी ने एक बार और बड़ा फैसला लिया है अभ्यर्थियों के पक्ष में। जो भी अभ्यर्थी यह कह रहे थे कि सर मेरा डॉक्यूमेंट जो है गलत अपलोड हो गया है, मेरे डॉक्यूमेंट में जो है डिजिटल सिग्नेचर नहीं है, तो उन सभी अभ्यर्थियों के लिए एक और मौका दे दिया गया है बीपीएससी की ओर से। वे सभी अभ्यर्थी फिर से अपना डॉक्यूमेंट जो है अपलोड कर सकते हैं। तो यह प्रक्रिया कब से शुरू होने वाली है, कैसे आप सभी अपना डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं, इस पर हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप अभी तक इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि ऐसे ही लेटेस्ट जानकारी मिलता रहे। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, अभी से कुछ देर पहले बीपीएससी के ऑफिशियली वेबसाइट पे नोटिस जो है जारी हुआ है और इस नोटिस को आप देख सकते हैं, यह आज के डेट का है, पंद्रह सितंबर का डेट का है। और शाम में जो है अतुल प्रसाद जी ने एक ट्वीट भी किया था कि अब आपका रिजल्ट जो आएगा वह अक्टूबर के बीच में आएगा, यानी कि मध्य में आएगा। तो यहाँ पे एक और मौका दिया गया है, जिनका यहाँ पे गलती है डॉक्यूमेंट अपलोड, उसको जो है एक मौका यहाँ पे दिया गया है। इसमें जो है क्या दिया गया है इसको पढ़ते हैं। विज्ञापन संख्या छब्बीस दो हज़ार तेईस विद्यालय अध्यापक नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा के वर्ग एक से पाँच में शामिल अभ्यर्थियों के अपलोड किए गए दस्तावेज यदि त्रुटिपूर्ण या अपठनीय है तो सही दस्तावेज को पुनः जो है दिनांक इक्कीस नौ से लेके पच्चीस नौ दो हज़ार तेईस तक अपलोड कर सकते हैं। यानी कि अगर आपका दस्तावेज जो है त्रुटिपूर्ण है, कोई भी गलती है आपके डॉक्यूमेंट में या अपठनीय है, आप उसको सही से पढ़ नहीं पा रहे हैं, तो जो आपका ओरिजिनल जो आपका डॉक्यूमेंट होगा, जो सही डॉक्यूमेंट होगा, आप, आप उसको 21 से लेके 25 तक आप जो है उसको अपलोड कर सकते हैं। इसके लिए बिहार लोक सेवा आयोग की website W W W dot online B P S C Bihar dot government dot in पर अपने लॉगिन I D और पासवर्ड से लॉगिन करके आप जो है अपना यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं। और आपको ध्यान देना है कि सौ के बी के अंदर आपको होना चाहिए। और अपलोड किए जाने वाले दस्तावेज की छाया प्रति राजपत्रित पदाधिकारी द्वारा हस्ताक्षरित होना चाहिए। यानी कि जो भी आप डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड करेंगे वह आपका किससे होना चाहिए, तो जो राजपत्रित पदाधिकारी है उनके हस्ताक्षर होना चाहिए, यानी कि उनसे अटेस्टेड होने चाहिए, यह आवश्यक है। साथ ही अपलोड करते समय जो राजपत्रित पदाधिकारी का नाम होगा, पद नाम होगा, पद स्थापन का या स्थान एवं संपर्क संख्या पोर्टल पर अंकित करना सुनिश्चित करेंगे। यानी कि जो भी राजपत्रित पदाधिकारी होंगे उनका नाम आपको देना है, वह किस पद पे हैं, कहाँ किस स्थान से हैं, उनका नंबर भी देना होगा, मोबाइल नंबर, और वे सभी जो है आपको पोर्टल पे अपलोड करना होगा। ठीक है, नोट, सही दस्तावेज अपलोड करने का यह अंतिम अवसर है। यहाँ पे साफ-साफ लिखा गया है कि जो सही दस्तावेज है उसको अपलोड करने का आपके पास अंतिम मौका है, इसके बाद आप यहाँ पे अपलोड नहीं कर सकते हैं। तो बहुत बड़ा अपडेट आप सभी के लिए, जो भी शिक्षक अभ्यर्थी है जिनका डॉक्यूमेंट जो है यहाँ पे मिसिंग था, कहीं ना कहीं दिक्कत था, उन सभी के लिए राहत की खबर है। यहाँ पे बीपीएससी ने राहत की खबर दी है। तो जल्दी से जल्दी वीडियो को आप शेयर कीजिए ताकि और भी स्टूडेंट तक यह न्यूज़ पहुँच सके। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।